अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City. और आज के इस वीडियो में Capital Smart City में overseas east Harmony Park block के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा। Overseas east Harmony Park block जो है वो Overseas East Block E के बिल्कुल सेक्टर ई के बिल्कुल अपोजिट साइड पे है और इस वक्त जो डेवलपमेंट की सूरत हाल है वो अपनी स्क्रीन पे इस वक्त देख सकते हैं। करंटली जो डेवलपमेंट है साइड पे वो बहुत ज़्यादा मैसिव स्केल पे नहीं हो रही, ना Overseas East Harmony Park block में, ना ओवरसीज़ ईस्ट ब्लॉक ई में। Overseas East Block E में भी जिस तरह जून के महीने में लास्ट टाइम डेवलपमेंट थी उसी में कोई वन टू परसेंट के चेंजेस आए हो तो पता नहीं, लेकिन वैसे डेवलपमेंट वहीं स्टैंड करती है। आर वन रोड जो रिंग रोड है जो overseas east Harmony Park east overseas block के सामने आता है, बल्कि डिवाइड करता है Harmony Park Overseas East को और Overseas East Block E को। तो इन दोनों के दरमियान में जो रोड है वो भी अपनी जगह पे वहीं तक डेवलपमेंट हुई है जहाँ पे तकरीबन पिछले छः महीने पहले लास्ट ख़त्म हुई थी। ब्लॉक ई तक रोड की कारपेटिंग पहुँची है, इससे आगे एक्सटेंशन नहीं हुई। जहाँ तक बात है Overseas Harmony Park block की, तो अगर इसकी बात की जाए इसके प्रोज एंड कॉन्स की, तो सबसे बड़ा जो pro overseas east Harmony Park block है वो इसकी एलिवेशन है और प्लस उसकी लोकेशन है। आप ओवरसीज़ ईस्ट की Harmony Park location को किसी और ब्लॉक से कंपैरिजन की पोजीशन में नहीं है, कंसिडरिंग द प्राइस आपसे जो चार्ज की जा रही है पंद्रह लाख या सोलह लाख दस हज़ार रुपये साढ़े तीन मरला प्लॉट की, और आपको जो लोकेशन दी जा रही है बदले में जो आपको लैंड प्रोवाइड की जा रही है वो ऐसी लोकेशन पे है कि जिसके आप फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से देखें या लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बहुत ज़्यादा फिजिबिलिटी है। यानी कि आपको जो नेबरहुड या आपको चार साइडों से जो व्यू मिलता है नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ चार साइड से, इंतहाई शानदार लोकेशन और इंतहाई शानदार व्यू के साथ। जैसे आप देखें कि एक साइड से आपको ओवरसीज़ से Harmony Park Block से आपको पूरी खैरी मूरत रेंज, जिस तरह मार्गला का व्यू है इस तरह प्रॉपर खैरी मूरत रेंज का व्यू मिलता है। दूसरी साइड से बैक साइड से आपको वाटर बॉडी का व्यू मिलता है जो Islamabad में पॉसिबल नहीं है। Islamabad में एक भी रेजिडेंशियल सोसाइटी ऐसी नहीं है जिसके अंदर ऑटोमेटिकली डैम के साथ आपको डायरेक्ट कनेक्टिविटी मिलती हो, लेकिन overseas east Harmony Park block में आपको डैम के साथ, चहान डैम के साथ डायरेक्ट कनेक्टिविटी मिलती है। एक बॉर्डर एक बॉर्डर एरिया है डैम और लैंड के दरमियान, तो वहाँ पे overseas east Harmony Park block locate करता है। तो इस लिहाज से देखा जाए तो इसकी लोकेशन बहुत ज़्यादा प्राइम है। अब ऑन the other side कौन साइड को देखा जाए तो इसकी डेवलपमेंट साइड है। चार साल के payment plan पर सोसाइटी ने इसको बेशक लॉन्च किया था, बट अब देखा जाए तकरीबन दो साल के टाइम फ्रेम में अभी तक Harmony Park Overseas East का कोई भी प्लॉट ऐसा नहीं है जो ऑन ग्राउंड आया हो, जिसका पोजेशन ऑफर हुआ हो। सोसाइटी ने सेल किया था ओवरसीज़ ईस्ट, जिसका पुराना नाम था ओवरसीज़ वन, तकरीबन सारा डेवलप नहीं है तो तकरीबन seventy to seventy five percent developed है। सेकंड नंबर पर सेल किया था ओवरसीज़ सेंट्रल, ओवरसीज़ सेंट्रल सारा नहीं डेवलप तो तकरीबन थर्टी फोर्टी परसेंट डेवलप्ड है, लेकिन वहाँ पर लैंड की ब्राउनिंग का काम बहुत मैसिव स्केल पे हुआ है। थर्ड जो चीज़ लॉन्च की थी Executive Block लॉन्च किया था ट्वेंटी नाइनटीन में, उससे पहले इसका नाम जनरल ब्लॉक था।
उसमें डेवलपमेंट जो है सबसे कम है, even though Harmony Park overseas east से भी कम है। फोर्थ पे लॉन्च किया था ओवरसीज़ प्राइम, जिसकी डेवलपमेंट शायद सबसे ज़्यादा है। तो मेरा ख्याल है सोसाइटी को इस तरह थोड़ा देखना चाहिए कि overseas east Harmony Park block का पोजीशन आने वाले जितना जल्दी पॉसिबल हो सके मेंबर्स को हैंड ओवर करना चाहिए, क्योंकि गुडविल के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मेंबर्स जिन्होंने अर्ली स्टेज पर यहाँ पर इन्वेस्ट किया था डेफिनेटली वो ये चीज़ डिजर्व करते हैं कि उनके प्लॉट का possession as soon as possible आए। So viewers, this was it from today. अगर आप कैपिटल स्मार्ट या Lahore Smart City में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।